नीट को क्लीन करो। नमस्कार, aaj tak पर आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं Chitra tripathi. हजारों लाखों बच्चों ने दिन रात एक करके डॉक्टर का सपना पूरा करने के लिए खूब अथक परिश्रम किया है और यहां पर वही तमाम छात्र मौजूद हैं जिनकी जिंदगी और जिनकी पूरी कोशिशें इस वक्त अधर में लटकी हुई हैं। उनको समझ में नहीं आ रहा कि आखिर वो कैसे अपने कदम को आगे बढ़ाएं। सरकार की ओर से आश्वासन लगातार दिया जा रहा है, लेकिन इन लोगों को इस बात पर भरोसा नहीं है। फिलहाल ये अपनी आवाज आज खुद बनेंगे, सरकार से पूछेंगे सवाल, क्योंकि इतनी बड़ी धांधली नीट में आखिर कैसे सामने आ गई। गोधरा से लेकर पटना तक हर जगह सवाल ही सवाल है और अभी तक इनके सवालों का कोई जवाब कोई भी सही से नहीं दे पा रहा है। ग्रेस मार्क को माइनस करके सरकार की ओर से कोशिशें जरूर की जा रही हैं इनको विश्वास दिलाने की, ताकि धांधली की बातों को सिरे से खारिज किया जा सके और लोगों जितने भी लोग इसके खिलाफ इस धांधली में शामिल पाए गए हैं उन सभी के खिलाफ कार्रवाई करने की। लेकिन इन छात्रों को किसी पर भी मौजूदा वक्त में भरोसा नहीं है। मैं चाहूंगी कि आज अपनी आवाज आप खुद ही बनने वाले हैं, जोरदार तालियों के साथ स्वागत कर लीजिए अपना। और बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जिसका जवाब देने के लिए खास मेहमान मंच पर हमारे साथ आ चुके हैं। एक एक करके उन तमाम लोगों का परिचय आपसे करवा देती हूं। अमिताभ सिन्हा जी एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के और बीजेपी के आप नेता भी हैं, बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। जितिन चावला जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कपिल गुप्ता जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, विवेक ठाकुर जी भी हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर एन के शर्मा जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, डायरेक्टर हैं हार्वन एकेडमी के। सभी से बातचीत की शुरुआत करेंगे, लेकिन उसके पहले ये रिपोर्ट देखिए देश के अलग अलग हिस्सों में किस तरह से छात्रों का प्रदर्शन लगातार जारी है, जिन्होंने डॉक्टर बनने का सपना देखा वो धांधली के कैसे हो चुके हैं शिकार।
नीट परीक्षा को लेकर पूरे देश में विवाद छिड़ गया है। कोई ऐसा सूबा नहीं जहां के छात्र इस परीक्षा में कथित धांधली को लेकर सड़कों पर न उतर आए हों। कई राज्यों की उच्च अदालतों में नीट को लेकर याचिकाएं दाखिल की गई हैं। नई सरकार के काम संभालने के कुछ घंटों के भीतर ही नीट का विवाद सरकार के सामने था। अब सरकार अपने स्तर पर ऐसे कदम उठा रही है जिससे ये लगे कि सब कुछ पारदर्शिता से हुआ और कहीं कोई धांधली नहीं हुई। देश के नए शिक्षा मंत्री Dharmendra Pradhan ने ग्रेस मार्क्स को लेकर सफाई दी।
पहले तो ध्यान में आया कि छह सेंटर में कम समय मिलने के कारण कुछ अनामोलिस ध्यान में आया। उनके लिए ग्रेस मार्क की एक सुप्रीम कोर्ट की प्रदत्त एक फॉर्मूला को अपनाया गया।
NTA ने कोई अपने से नहीं कर दिया, सुप्रीम कोर्ट की एक क्लाट की परीक्षा के मामले में मॉडल था, लेकिन उसमें भी कुछ विद्यार्थियों के मन में आया कि इसके कारण कुछ लोगों को शायद नाजायज फायदा मिल रहा है, उसको भी रद्द किया गया। फिर एक नया व्यवस्था सुप्रीम कोर्ट ने दिया कि उनको उन पंद्रह बच्चों को जिन्होंने आपत्ति किया था कि मेरे को कम समय मिला, जो कोर्ट तक आए थे, उनको एक बार परीक्षा देने के अवसर दे दो, वो अवसर को यूज करे, नहीं तो उनकी जो पुराना परीक्षा था उनको यूज करे, उनके विद्यार्थी के ऊपर निर्भर करे।
सरकार ये भी कह रही है कि पारदर्शिता के साथ जाँच हो रही है। सुप्रीम कोर्ट मामले की निगरानी कर रहा है। छात्रों को हर सवाल का जवाब मिलेगा।
ये सारे करने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने एंडोर्स किया है उसको। हम पारदर्शिता के लिए प्रतिबद्ध हैं, उसमें मैं विद्यार्थियों को आश्वस्त करना चाहता हूं, सरकार उनके भविष्य के साथ कोई खिलवाड़ नहीं करेगी।
अभी जाँच चल रही है। दो राज्यों से कई तरह के सबूत भी सामने आए हैं। छात्रों की गिरफ्तारियाँ तक हुई हैं, लेकिन इसके बाद भी सरकार का NTA को क्लीन चिट देना समझ से परे है। जाँच के नतीजों से पहले ही देश के शिक्षा मंत्री दावा कर रहे हैं कि नीट का पेपर लीक नहीं हुआ।
पेपर लीक की हमारे पास कोई जानकारी नहीं है।
में ऐसा बताया जा रहा है।
मैंने उस रीट पिटीशन को अनुध्यान कराया, कोई भी एक भी जगह पे प्रमाण नहीं है। एक एलिगेशन पेपर लीक हुआ है, कहाँ है प्रमाण हुआ है? एक कोई एक दो चीजों की न्यूज आइटम पे अगर प्रमाण आधारित होता है तब कोर्ट उसको विचार करेगी, सरकार अपना पक्ष रखेगी, वो कोर्ट में आठ जुलाई को चर्चा भी होगी।
सुप्रीम कोर्ट में अब जुलाई के पहले हफ़्ते में इस मामले की सुनवाई होनी है। तब तक जाँच एजेंसियाँ छात्रों और उनके पेरेंट्स से सवाल जवाब करके मामले की तह तक पहुंचेंगी। उम्मीद कीजिए कि पैसे के दम पर डॉक्टर बनाने का खेल करने वालों का ये खेल खत्म होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, aaj tak.
ग्रेस अंक रद्द करके भले ही NTA की ओर से मामले को सुलझाने की कोशिशें कवायद की गई हो, लेकिन क्या ये छात्र मानने को तैयार हैं? आप लोगों को कितने ऐसे लोग यहाँ पर मौजूद हैं जिनको NTA की ओर से जो कदम उठाए जा रहे हैं भरोसा है? हाथ उठाइए। कोई भी नहीं है? आप में से किसी को भी भरोसा नहीं है? इधर भी किसी को भी भरोसा नहीं है? ठीक है, अमिताभ जी आपसे ही शुरुआत करते हुए, बच्चों में भरोसा कैसे आएगा? कल शिक्षा मंत्री से aaj tak ने बातचीत की, उन्होंने बड़ा भरोसा देने की कायम कोशिश की थी, लेकिन ऐसा लग रहा है इनके ऊपर कोई असर नहीं पड़ा है उसका।
चित्रा जी धन्यवाद इस बहुत ही संवेदनशील चर्चे को मेरे से शुरुआत करने के लिए। लेकिन मेरा एक आपसे विनम्र आग्रह है कि आपने जो मेरा परिचय कराया उसमें मैं सुप्रीम कोर्ट के एक एडवोकेट के नाते मैं उस उस केस में था उस दिन, और इसीलिए मैं उसके जानकार की दृष्टि से या उसके एक समझ रखने वाले दृष्टि से मैं यहाँ पर बात करने आया था और आपने उसमें एक एक्स्ट्रा परिचय डाला है मेरा, जो एक राजनीतिक मेरे इसमें अनुभव के आधार पे।
हम्म। ठीक है, ठीक है, ठीक है।
मैं उससे, मैं चाहता हूँ विनम्रता से कि वो मेरा विषय नहीं है, मेरा परिचय अभी नहीं है। मैं यहाँ एक लॉयर, मैं आ रहा हूँ, मैं मैं पहले, नहीं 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 नहीं, एक मिनट, मैं इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि देखिए अभी मामला बहुत ही ज़्यादा संवेदनशील और बच्चों का मामला है, बच्चों में अभी उनका कैरियर है, तो इसीलिए मेरा सिर्फ कल भी मैंने कई जगहों पे बोला कि इस संवेदनशीलता को ध्यान में रखने की जरूरत है।
भरोसा कैसे आएगा छात्रों का, ये सबसे बड़ा सवाल है प्रताप जी। हाँ, हम्म, हम्म,
इसमें कोई भी तरीके का यदि उनके अंदर में एक अविश्वास है तो उसको कैसे एड्रेस किया जाए, ये नहीं है कि उसको भड़काया जाए।
हम्म,
देखिए बहुत ही बहुत ही छोटी सी चीज़ है, चिंगारी बस तुरंत लगाने की जरूरत होती है यदि किसी में भी किसी तरीके की उत्तेजना हो या संवेदनशील मसला हो। बच्चों का मामला है, बच्चों के साथ उनके अभिभावकों का मामला है, उनके जीवन का मामला है। अब मैं आता हूं उस मुद्दे पे कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो आप लोगों के पास भरोसा उस सुप्रीम कोर्ट पर है कि नहीं, भारतीय न्यायपालिका पर है कि नहीं। मैं पूछना चाहता हूं बच्चों, क्या आप लोगों को भारतीय न्यायपालिका पे, सुप्रीम कोर्ट पे भरोसा है, है या नहीं? बस तो मैं यही कहना चाहता हूं, ये मसला सुप्रीम कोर्ट के पास है। सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर में अपनी एक बहुत ही विशद चर्चा की। और एक मैं आपको बताता हूं, वहां के एक प्रैक्टिसिंग लॉयर के नाते जस्टिस नाथ और जस्टिस मेहता, ये दोनों बहुत ही लर्नेड जजेस हैं। सुप्रीम कोर्ट के सभी जज बहुत ही विद्वान होते हैं आमतौर पर, लेकिन ये दोनों, मैं उनको जानता हूं, वो लोग बहुत ही विद्वान न्यायिक व्यवस्था को जानने वाले हैं। उन लोगों ने कोई एक निर्णय लिया है, उन्होंने लिया है क्या कुछ भी जो ग्रेस मार्क वाले पे, प्लस आठ तारीख को यदि सुप्रीम कोर्ट दोबारा इसको सुनेगी। मैं आप लोगों को भरोसा दिलाना चाहता हूं, भारतीय न्यायिक व्यवस्था अभी भी उसी सैक्रोसेंट तरीके से कायम है। वो लोग आपके अन्याय को कभी नहीं होने देंगे सुप्रीम कोर्ट में। और ये आठ,
सुप्रीम कोर्ट तक मामला पहुंचता ही क्यों है, ये बड़ा सवाल है ना।
एक मिनट चित्रा जी, मैं जवाब देता हूं, मैं जवाब देता हूं, नहीं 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 जवाब देता हूं, मैं मैं किसी के जवाब जवाब दे रहा हूं।
सुप्रीम यहाँ पर सरकार की ये जिम्मेदारी है, एक एक दिन करके एग्जाम का इंतजार किया जाता है। जब एग्जाम की तारीख आती है उस समय बच्चे परीक्षा सेंटर पर पहुंचते हैं और बाद में जब रिजल्ट घोषित होता है तो पता चलता है वहां पर इतनी बड़ी धांधली।
मैं आपको बताऊं अब डेट्स की डेट्स की क्रोनोलॉजी, मैं डेट्स की मैं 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 क्या डेट्स की क्रोनोलॉजी दिखाऊं?
ये सुप्रीम कोर्ट के चक्कर काटेंगे तो फिर ये डॉक्टर बनने का अपना ख्वाब कब पूरा करेंगे?
चार तारीख को, चार मई को जब गोधरा में ये केस जो है डिटेक्ट हुआ, उसके बाद में शांति रही, कहीं कहीं भी उसके बारे में चर्चा नहीं रही।
हाँ। ठीक है, हाँ।
रिजल्ट के बाद हंगामा शुरू हुआ है। मेरा ये मानना है कि देखिए इस तरह की चीजें जिसमें ये जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं ना आजकल, चाहे वो कहीं के भी हों, कोटा कोटा के बारे में सबको पता है।
ठीक है, ठीक है,
देखिए ये लोग यदि उस पर अपनी रोटियां सेकने की कोशिश करें बच्चों के संवेदना संवेदना के ऊपर में, संवेदनशीलता पे, तो मैं इस पे चाहता हूं कि बहुत ही बहुत ही ध्यान देने की जरूरत है और इसमें सुप्रीम कोर्ट पे भरोसा करने की जरूरत है।
हाँ, जितिन चावला जी, ठीक है,
सुप्रीम कोर्ट दूध का दूध पानी का पानी करेगा।
ठीक है। जितिन चावला जी, मेरा आपसे सवाल है। देखिए यहाँ पर हजारों बच्चे जो राजधानी दिल्ली में लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, सैकड़ों की तादाद में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, लेकिन देश के अलग अलग हिस्सों में लगातार वो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं। सरकार तत्काल ऐसे क्या कदम उठाए?
जिसके बाद कम से कम इनको लगे कि न्याय सिर्फ पूरा नहीं किया जाएगा, वो होते हुए दिखेगा भी।
तो सबसे पहले कोई भी प्रॉब्लम होती है कहीं ना कहीं से उसका जेनेसिस होता है, कहीं से वो एक तरह से बनती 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 आज इस स्टेज पे पहुंची है। तो सबसे पहले सबसे पहले इशू है जो एज अ करियर काउंसलर मैं एड्रेस करूंगा कि लोग सोचते हैं कि खाली इंजीनियरिंग मेडिकल सबसे अच्छा होता है।
जी।
तो पेरेंट्स को और बच्चों को करियर काउंसलिंग की ज़रूरत है जिससे वो और भी समझे भाई क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। नहीं तो आप सोचिए ना, पूरे दुनिया में कोई ऐसा वो नहीं है, एग्ज़ाम नहीं है जहाँ तेईस लाख बच्चा एग्ज़ाम दे रहा है। तो which is itself मतलब which is showing कि सब लोग भेड़ बकरी की भेड़ बकरी की तरह बस एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं कि हमें डॉक्टर बनना है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि parental thought, even teachers, schools और करियर काउंसलिंग की कमी है, पहली बात। दूसरा, जब इतना सारा हो गया तो ऑब्वियसली इंतजाम उस तरह से करना चाहिए कि एलिमिनेट कर पाए।
सर मुझे आपत्ति है, भेड़ बकरियों जैसे बच्चे जाते हैं, मुझे शब्द पर ही आपत्ति है।
मैं
सर इतनी बड़ी तादाद है हमारे देश की और वहां पर अगर बड़ी तादाद में बच्चे जाएंगे एग्जाम देने के लिए, उनका उनका ये सपना होता है, वो अपने सपने को पूरा करना चाहते हैं, वो भेड़ बकरी नहीं है, वो स्टूडेंट है।
क्योंकि तेईस उनका अपना सपना नहीं है। कई बार पेरेंट्स कई
कोई आजकल के बच्चे जिनके हाथ में मोबाइल है, कोई इतना दबाव नहीं होता है पेरेंट्स का।
आप मानेंगे नहीं, लेकिन बायो में bio plus management, bio informatics, ऐसे ऐसे ऑप्शन हैं जहाँ की चार पाँच साल पढ़ाई करके बहुत बढ़िया कर सकते हैं, लेकिन कोई तो चाहिए जो उन्हें बताए, पहली बात।
हम्म। हम्म।
दूसरी बात यह है कि जो नीट का पूरा ये सब हुआ बहुत ही दुखद है और बच्चों के मैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट साथ में हूँ कि भाई आपको एटलीस्ट मतलब गवर्नमेंट को एक सिस्टमेटिक तरीका होना चाहिए कि आप इतने बच्चों की टेस्टिंग कर रहे हैं तो कहीं, और ये आज नहीं है, करीब 41 एग्जाम्स में पिछले कई सालों से 41 एग्जाम्स में घपले हुए हैं, पैसे दे के।
हम्म।
कई बार पेरेंट्स हमारे जैसे करियर काउंसलर पर भी आके बोलते हैं कि क्या पॉसिबल है किसी भी तरह से एडमिशन करा दें, इंडिया में नहीं अब्रॉड के लिए भी, क्योंकि अगेन
हाँ। अभी तो चर्चा इस बात पर करनी है ना, एग्जाम देने के बाद छात्र यहाँ पर स्टूडियो में बैठे हुए हैं, उनको अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाना है, रोजगार के मसले पर या ख्वाब जो उन्होंने बचपन से सजो कर रखा हुआ है उसको पूरा करना है।
जी
तो अभी ये जो धांधली हुई है या ये जो असहज स्थिति बच्चों के सामने है, उनके करियर को लेकर अंधेरा है, उसको कैसे दूर किया जाए, चर्चा इस पर है। कपिल गुप्ता जी जो कि सीईओ हैं, को फाउंडर हैं नीट प्रिपेयर डॉट कॉम के और फॉर्मर आप आईआईटी दिल्ली से भी जुड़े हुए हैं। कपिल गुप्ता जी आपके पास आते हुए, तत्काल ऐसा क्या समाधान हो सकता है जो उन बच्चों को राहत दे?
मैम देखिए, दो चीज़ें हैं, विश्वास कहीं ना कहीं कम है, खासकर NTA के ऊपर। तो जो 2024 के एस्पिरेंट है जिनका रिजल्ट आया, जिनको लगता है कि कुछ लोग की बैकडोर एंट्री हुई है, एक निष्पक्ष जांच हो जाए, आ, कुछ क्रेडिबल लोग आ जाए। मुझे दो तीन जो क्रेडिबल लोग लगते हैं, नारायण मूर्ति हुए, नंदन नीलेकनी हुए, who are part of that investigation, और वो आके बाहर बोल दे हमने देखा सब कुछ ठीक था, या फिर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी फाइंड्स आउट कि चीज़ें ठीक नहीं हुई थी, और यदि चीज़ें ठीक नहीं हुई हैं, मास लेवल लीक है या लोगों की बैकडोर एंट्री हुई है तो उसमें नीट वापस कराने के अलावा कोई ऑप्शन बचता नहीं है। तो ये तो इमीडिएटली किया जा सकता है। मुझे पता नहीं है इन्वेस्टिगेशन कितनी जल्दी की जा सकती है क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों का मामला है। डेटा बहुत सारा होगा जिसको देखना पड़ेगा। डेटा में डिस्क्रिपेंसीज देखी जा सकती है, हालाँकि सेंट्रल लेवल पे स्टेटिस्टिक्स के काफ़ी अच्छे टूल्स अवेलेबल हैं। नीट 25 को ये जो अगले साल की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें भरोसा देने की ज़रूरत है कि सिलेक्शन सिर्फ़ फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की नॉलेज के बेसिस पे होता है और किसी बेसिस पे नहीं होता है। वो भरोसा अभी एक लेवल पे टूटा है और उस भरोसे को वापस कायम करना ज़रूरी है।
हम्म।
मैं ये ज़रूर बोलना चाहूँगा कि इस टाइप के जो बहुत बड़े जो एग्ज़ाम हो गए हैं, NTA ने अपने एफ एक जारी किए थे तीन चार दिन पहले, जिसमें बोला था 24 लाख बच्चों का एग्ज़ाम कराने के लिए करीब दो लाख दस हज़ार लोग NTA के साथ डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरीके से एसोसिएटेड थे। उसमें आप मान लीजिए करीब सवा लाख तो इन्विजिलेटर ही होंगे। उसमें से पाँच लोग को इधर का उधर जाने की जरूरत है, पूरा पेपर जो है उसकी विश्वसनीयता खत्म हो जाती है। तो मुझे ऐसा लगता है कि इन वाले पेपर्स के अंदर एक तो दो स्टेप में हो, ऐसा बड़ा एग्जाम कोई भी एक स्टेप में ना हो, जैसे जेई मेंस और जेई एडवांस होता है, इसके अंदर भी एक लेवल पे घपला हुआ, अभी हम एक और एग्जाम करा सकते हैं। इमेजिन करिए जो स्टूडेंट जिनके साढ़े पाँच सौ के ऊपर है, तो शायद जिसने भी घपला किया ऊपर ही आने की कोशिश करेगा, खुद को तो जान के नीचे रखेगा नहीं, तो उससे एक और क्वालिफिकेशन हो जाता है।
हम्म।
एक तो वो किया जा सकता है। मैंने ये वाले घपले ज़्यादा ऑनलाइन एग्जाम्स में नहीं सुने, तो शायद नीट जो पेन पेपर ओएमआर में होता है उसको ऑनलाइन कर दे। तीसरी चीज़, हमारे एजुकेशन मिनिस्टर ने कल कहा कि हम लोगों ने पेपर के स्तर को उस जगह पर लाने की कोशिश की है कि जो सुसाइड के केसेस हो रहे हैं, बच्चों के ऊपर बहुत एग्जाम स्ट्रेस होता है। एक और बहुत सिंपल तरीका एग्जाम स्ट्रेस रिड्यूस करने का है कि एग्जाम को दो या तीन बार साल में कर दिया जाए। तो वो जो प्रेशर होता है ना कि तीन घंटे बीस मिनट बीस मिनट की परफॉर्मेंस मेरी जिंदगी डिसाइड करेगी, that is driving a lot of bad behaviour.
लेकिन सर अभी तो वो सवाल ही नहीं है ना, अभी तो सवाल बिल्कुल अलग और अलहदा है। सवाल धांधली का है, सवाल ग्रेस मार्क देखकर ज्यादा नंबर देने का है, सवाल यह है कि तारीखों को क्यों बदला गया, सवाल यह है कि लोकसभा चुनाव के दिन जब रिजल्ट आ रहे थे तो उसी दिन आपको रिजल्ट घोषित किए जाने की क्या जरूरत थी। बहुत सारे ऐसे सवाल हैं, NTA की ओर से जवाब नहीं दिया गया है।
Ma'am वो ठीक बात है।
विवेक ठाकुर जी हमारे साथ फाउंडर और एमडी जुड़े हुए हैं, स्कॉलर डेन, और आप खड़गपुर आईआईटी से आपने पढ़ाई की है। विवेक ठाकुर जी, आपसे सीधा सा सवाल, बच्चों के जहन में जो सवाल है हमने रिपोर्ट में दिखा दी है, तत्काल सलाह क्या देंगे सरकार को, क्या कदम तुरंत उठाए जाने चाहिए ताकि लोगों को राहत मिल सके और एक पारदर्शिता जिसकी बात बार बार सरकार की ओर से की जा रही है वो कायम रह सके।
चित्रा जी, जैसे अभी आपने कहा लोकसभा चुनावों की बात करी, तो 4 जून को लोकसभा चुनाव में दो दो लोगों का एग्जाम था, एक सरकार का एग्जाम था और एक नीट के बच्चों का एग्जाम था। दोनों का रिजल्ट एक साथ आया। आप तस्वीर को समझिए क्या है कि एक एग्जाम था 543 नंबर का। ये बातें मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि कॉमन जो लोग हैं उन डोमेन तक ये बात पहुंच नहीं पा रही है कि ये हंगामा क्यों, इन बच्चों की पीड़ा लोग नहीं समझ पा रहे हैं। मान लीजिए सरकार की 543 में उनसे कहा गया था कि दो लाओगे तो पास हो जाओगे। एग्जाम का रिजल्ट आने के बाद उन्हें बताया जाए कि नहीं साहब आपको तो 320 चाहिए थे। एग्जैक्टली यही दर्द है इन बच्चों का। आप इनसे पूछिए कि इन बच्चों का एग्जाम 720 नंबर का था, जब ये बच्चे उस एग्जाम में 650 660 ले आए और इन्हें श्योरिटी थी कि इतने नंबर पे हमें एक अच्छा गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा, तो इन्हें इनके पैर के नीचे जमीन निकल गई।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
इन्हें पता चलता है नहीं साहब आप 650 पे भी नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
तो ये जो बच्चों का दर्द है इसको इस आंकड़ों से समझिए कि अगर मोदी जी के साथ, Dharmendra Pradhan जी के साथ जो क्लीन चिट दे रहे हैं NTA को, अगर उनके साथ ये होता कि नहीं साहब आप 290 लाए, आपकी सरकार नहीं बन पाई, आपको 290 से नहीं काम चलेगा, 320 चाहिए, पहली बात। दूसरा मैं कहना चाहता हूं कि देखिए NTA का ट्रैक रिकॉर्ड अगर आप उठा के देखिएगा पिछले 3-4 साल से हर साल डाउटफुल है, और इस डाउट को क्लियर गवर्नमेंट को करना है, हमें नहीं करना है।
बिल्कुल।
हमसे एविडेंस मांगा जा रहा है, बच्चों से एविडेंस मांगा जा रहा है कि लीक नहीं हुआ, आप एविडेंस दीजिए।
हम्म।
साहब सिस्टम आपका है, चला आप रहे हैं, तो एविडेंस आप ढूंढिए ना। जब पूरा वर्ल्ड इस बात पे सस्पिशन रेज कर रहा है कि 720 नंबर दो बच्चों के आए थे पिछली बार, इस बार 67 बच्चों के आए हैं।
बिल्कुल।
यहां तक कि मैं आपको बताऊं, आप अगर चित्रा जी अगर एक टीचर हो तो आपको पता है कि आपका बच्चा कौन टॉप करने वाला है, किसका क्या पोटेंशियल है। आप देश के तमाम कोचिंग इंस्टीट्यूशंस की वेबसाइट को जाके देखिए, 5 मई को एग्जाम हुआ है, 7 तारीख को, 8 तारीख को, 9 तारीख को प्रेडिक्टेड टॉपर्स में लिस्ट बता रहे हैं 5। कोटा का एक बड़ा इंस्टीट्यूट है, कहता है कि 5 बच्चे 720 में 720 लाने वाले हैं, जब रिजल्ट आ रहा है तो 26 की लिस्ट है।
बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं बहुत बड़े लेवल पे धांधली है, ये पूरा देश कह रहा है। और आप कान बंद करने के बजाय आपका सिस्टम है ना, आप सीबीआई को लगाइए, ईडी को लगाइए, आज कहां है वो?
हम्म।
आज जब देश के 25 लाख बच्चों की बात है, और मैं सर को करेक्ट करना चाहूंगा कि ये इतना बड़ा एग्जाम नहीं है कि आप कह रहे हैं कि इसमें पेरेंट्स दोषी है, इसमें कोचिंग इंस्टीट्यूशन दोषी है, बच्चे दोषी हैं, बहुत करियर ऑप्शंस है। अभी आज से 10 दिन पहले आप पता करिए, चाइना में 1 करोड़ 30 लाख बच्चों ने एंट्रेंस एग्जाम दिया है, वहां तो धांधली नहीं होती है, वहां तो एक बार क्वेश्चन नहीं उठा, यहां हर साल क्वेश्चन उठ रहा है। NTA as an agency is a big failure. 2017 में एजेंसी फॉर्म हुई है, इसमें एकेडमिशियंस नहीं है। मैं कहना चाहूंगा कि आपने जो लीपा पोती के लिए जो पैनल भी बनाया है उसमें यूपीएससी का चेयरमैन रखे हैं, आप ब्यूरोक्रेट्स को क्रॉस इन्वेस्टिगेट करने के लिए ब्यूरोक्रेट्स का पैनल बना रहे हैं, तो पूरी लीपा पोती होगी।
हम्म।
आप आईआईटी के प्रोफेसर लीजिए, आप एम्स के डॉक्टर्स लीजिए, आप एम्स के डायरेक्टर को लीजिए, आप पैनल बनाइए, आप थोरो चेकिंग करिए।
बिल्कुल।
क्योंकि अभी मैं बच्चों से बात कर रहा था, ये बच्चे जो यहाँ बैठे हैं कहीं से आप पूछेंगे तो आप बताएंगे कि इनको एग्जाम से, यहाँ बच्चे बैठे हैं बताएंगे, एग्जाम से 2 घंटे पहले, 2 दिन पहले ऑफर्स मिले हैं इन्हें कि आप 5 लाख रुपए दीजिएगा तो 2 घंटे पहले पेपर मिल जाएगा, आप 2 दिन पहले चाहते हो तो 25 लाख रुपए देने पड़ेंगे।
हम्म हम्म। हम्म।
ये काफी हद तक बच्चों को पता है, ये गवर्नमेंट का काम है, आप इन्वेस्टिगेट करिए, आप सारी एजेंसीज को लगाइए, हमसे क्यों आप पूछ रहे हैं एविडेंस?
हम्म। ठीक है, डॉक्टर एन के शर्मा जी, मैं फौरन आपके पास आऊंगी, लेकिन उसके पहले एक बड़ी खबर आ रही है बिहार से। नीट के मामले में आपको बताते चले कि एक तरफ लीपापोती की कोशिश की जा रही है, जिस तरह के आरोप लग रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ जगह जगह प्रदर्शन बढ़ता हुआ चला जा रहा है। गोधरा से लेकर बिहार तक, लखनऊ से लेकर अलग अलग हिस्सों तक जिस तरह की तस्वीरें, और इस वक्त बिहार से बड़ी खबर आ रही है। आपको बताते चले कि बिहार में हमने देखा पेपर लीक का मामला किस तरह से सामने आया। पटना में NEET पेपर लीक मामले में ईओयू का एक्शन सामने आया है। अब जाकर जब चारों तरफ से दबाव बढ़ा है, नौ परीक्षार्थियों को नोटिस जारी दिया किया गया है। यहां पर पटना से यह बड़ी खबर सामने आई है। नौ परीक्षार्थियों को ईओयू का नोटिस अब दफ्तर बुलाया गया है। सभी सबूतों के साथ पटना दफ्तर पहुँचने के निर्देश जारी किए गए हैं। ये तो पटना की स्थिति है। आपको बताते चले कि पटना में लगातार प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं छात्र, उनके पेरेंट्स, क्योंकि दिन रात जिस सपने को उन लोगों की ओर से देखा गया था उसको तोड़ने का काम, चकनाचूर करने का काम, उनके पैसों को बर्बाद करने का काम मौजूदा वक्त में आखिर वो कौन लोग हैं जो धांधली करके छात्रों के जीवन से खिलवाड़ कर रहे हैं। पटना में मौजूदा क्या स्थिति बनी हुई है, रोहित सिंह हमारे संवाददाता की ये रिपोर्ट देखिए।
नीट क्वेश्चन पेपर लीक मामले से शुरू हुआ विवाद अब थमने का नाम ही नहीं ले रहा। और सबसे बड़ी बात यह कि सोशल मीडिया से लेकर सड़क तक अब इस बात का विरोध हो रहा है। हम आपको सीधी तस्वीरें दिखा रहे हैं पटना के दिनकर चौराहे से, जहां आक्रोशित छात्र जो हैं वो पुतला दहन करने की तैयारी में दिखाई दे रहे हैं। आपको साफ दिखा रहे हैं कि किस तरह से सरकार से सवाल पूछा जा रहा है और सबसे बड़ी बात ये कि इस बात पर भी सवाल उठाया जा रहा है कि जांच से पहले आखिर क्लीन चिट कैसे दी गई। हम बात करने की कोशिश करेंगे कुछ प्रदर्शनकारियों से।
मामला है नीट का पेपर लीक हुआ और पेपर लीक के बाद लगातार सरकार कह रही है कि NEET पेपर लीक, केंद्रीय मंत्री Dharmendra Pradhan जी कह रहे हैं क्लीन चिट दे दिए। पटना में पेपर लीक हुआ है, 19 लोगों की गिरफ्तारी हुई है। निश्चित रूप से छात्र अभ्यर्थियों के हक में हम लोग पेपर लीक रद्द कराने के लेकर सीबीआई इंक्वायरी की मांग को लेकर प्रधानमंत्री जी से आग्रह करते हैं कि पेपर लीक हुआ है तो रद्द कीजिए, और नहीं तो 24 लाख छात्रों के जो अन्याय है उसको किसी भी कीमत पर हम सहन नहीं करेंगे। आज से पटना की धरती से हम आंदोलन की शुरुआत कर रहे हैं और पूरे देश में आंदोलन होगा, चक्का जाम होगा।
सबसे बड़ी बात यह है कि जो छात्र हैं काफी आक्रोशित हैं और साफ तौर पर पूरे एग्जामिनेशन के कैंसिलेशन की मांग कर रहे हैं। कैमरा पर्सन सुजीत के साथ आदित्य वैभव, पटना, aaj tak.
पटना में क्या स्थिति बनी हुई है ये आपने देख लिया है। एनके शर्मा जी बिना देर के सीधे आपके पास आते हुए संदेह के ये जो बादल हैं वो कैसे छटेंगे?
मैडम, ये सबसे बड़ा इशू ट्रस्ट का है। जैसा हम शुरू से ही प्रोग्राम में कह रहे हैं, बच्चों से अगर हम पूछे किसी को कोई भी ट्रस्ट नहीं है। अब ये ट्रस्ट खोया कहां पर? ये खोया जो एग्जाम के बाद में जो भी चीजें हो रही है जिसमें विरोधाभास आ रहा है। एक तरफ ये कह रहे हैं कि क्लीन चिट दे दी गई, दूसरी तरफ आज अखबार में भी ये आया था, अभी भी आपने दिखाया कि इकोनॉमिक जो ऑफेंस यूनिट है उसने कहा है कि हमने कुछ लोगों को गिरफ्तार किया है और उन्होंने कहा it is highly suggestive of a leak. So कहने का मतलब यह है कि जो बच्चे यहां पर बैठे हैं, अगर हम इनसे पूछें कि क्या आपको ट्रस्ट जनरेट हो रहा है कि NTA खुद ही क्या अपने आपको क्लीन चिट दे दे, क्योंकि उन्होंने खुद ही एग्जाम कंडक्ट किया और वो खुद ही कहें कि ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है, क्या हम इस चीज को मानने को तैयार हैं? इसकी एक बहुत अच्छे लेवल पर एक बहुत निष्पक्ष तरीके से जांच हो। जो भी बच्चे यहां पर बैठे हुए हैं, माननीय सुप्रीम कोर्ट में मामला है, हर एक को उसके ऊपर पूरा का पूरा, जो सर ने कहा, पूरा का पूरा एक विश्वास जरूर होता है, लेकिन सच्चाई यह है कि इस टाइम पर जब, जबकि, जबकि, जब तक पूरी पारदर्शिता से जांच नहीं होगी, बच्चों को कॉन्फिडेंस में लेकर के कोई बहुत जिम्मेदार व्यक्ति इस चीज में बच्चों के साथ में लगातार संवाद नहीं करेगा, क्योंकि संवादहीनता से भी एक बारी ये मिसट्रस्ट डेवलप होता है। काफी चीजें गलत हुई हैं, कुछ चीजों पे बैक ट्रैक भी किया गया है, पंद्रह को पहले नहीं माना, बाद में मान लिया, इस तरह की चीजें भी हुई हैं। तो ट्रस्ट जिन्होंने लूज किया है, मैं सर से एग्री कर रहा हूं, अब उनका काम है कि इस ट्रस्ट को गेन किया जाए और जल्दी करें, क्योंकि it is a career at stake. बहुत से बच्चे इस चीज से प्रभावित होते हैं।
आ, बिल्कुल सही कहा आपने, उनके मनोबल पर इसका सीधा सीधा असर पड़ता है, क्योंकि जिस तरह की तैयारी वो कर रहे होते हैं, अचानक से किसी कारण ब्रेक लग जाए तो यकीनन उनके फ्यूचर को लेकर बड़े सारे सवाल हैं। और यहाँ पर जितने भी बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं नीट के, आपको बताते चले, मैं नाम लेती जाऊँगी, आप अपनी जगह पर खड़े हो जाएँ, इनके नंबर आप सुने और मौजूदा वक्त में ये किस तरह का संघर्ष कर रहे हैं उसको भी आप जाने। हिमांशु अग्रवाल 648 नंबर उन्हें मिले हुए हैं। हरमिंदर हमारे साथ हैं, 548 उनके हैं। स्नेहा झा 632 नंबर, हर्ष दुबे 627, कशिश हैं 670, विकास हैं 629, तुषार हैं 605 और ऋषभ यादव हैं 661। आप सोचिए कि ये बच्चे इतना ज्यादा बड़ा नंबर स्कोर कर रहे हैं और मौजूदा वक्त में वो टीवी डिबेट पर आकर सरकार से गुजारिश कर रहे हैं कि भैया हमको न्याय दो। ये स्थिति इस देश में नहीं पनपनी चाहिए। मैं बातचीत करती हूँ, खड़े हो जाएँ, बताइए क्या चाहते हैं आप?
अभी सर ने कहा कि हमें जो है सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए, लेकिन हम सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते हैं क्योंकि हमें नहीं सिखाएगा कि हमें सुप्रीम कोर्ट भी जाना है।
हाँ।
यहाँ बैठे कितने बच्चे सुप्रीम कोर्ट तक गए हैं। अगर हमारी बात को टीचर्स लोग सुप्रीम कोर्ट तक ना पहुंचाते तो शायद ये मामला दब जाता है यहीं पे। अभी यूपी पुलिस का पेपर हुआ था तो उसको सुप्रीम कोर्ट जाने से पहले रिजॉल्व कर लिया गया। इस चीज को भी रिजॉल्व किया जा सकता था कि भाई सुप्रीम कोर्ट तक जाना ही ना पड़े, गवर्नमेंट इसको सही कर सकती थी। लेकिन वहां क्या था कि इलेक्शन होने वाले थे, यहाँ इलेक्शन का रिजल्ट आ चुका था, इसलिए इन चीजों को वहां तक नहीं पहुंचाया गया।
हम्म। हम्म।
हमारे पेरेंट्स हमें नहीं सिखाते कि हमें अपने हक के लिए लड़ना भी पड़ेगा। वो अलग बात है कि मेरे पापा हमारे साथ तक यहाँ तक चले, हम बहुत ज्यादा डिप्रेस्ड हो गए थे, लेकिन पापा ने कहा तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, हम तुम्हारे साथ हैं। वो मेरे पापा सिर्फ मेरे साथ चले, लेकिन और किसी के तो फादर यहाँ तक नहीं पहुँचे हैं ना। तो कितने सारे बच्चे सुसाइड कर रहे हैं। हमें बच्चों को लड़ना भी सिखाना चाहिए कि अगर तुम्हें कभी दिक्कत आए तो अपने हक के लिए लड़ना भी है, और अगर हमको प्रधानमंत्री सर तक पहुँचना है तो पहुँचना भी होगा वहाँ तक। हम कल मेमोरेंडम सर को देने गए हैं जब, तो वहाँ पर इतनी सिक्योरिटी लगा रखी है कि सर के पास तक नहीं पहुँच सकते।
वो थे नहीं ना, वो तो इटली से लौटे ही हैं अभी। हाँ ठीक है, हाँ।
हाँ, वो, वो मिले, ठीक है, कल मिले मुझको, तो वहाँ जाने के लिए हम नहीं जा सकते। मतलब एक भी बच्चा लीक होके वहाँ अंदर पहुँच जाए, मतलब एक बच्चा बाई चांस अंदर पहुँच जाए, लेकिन जहाँ पेपर रखा गया था वहाँ आपने इतनी सिक्योरिटी क्यों नहीं लगाई ताकि वहाँ से पेपर निकल ही ना पाता ना।
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपकी बात से पूरी तरह से सहमत हूं।
आपने वहाँ से पेपर निकलवा कैसे दिया?
और कौन कौन से बच्चे अपनी बात रखना चाहते हैं, खड़े हो जाएँ जल्दी से, आप अपनी बात रखेंगे, बताइए। जिन लोगों को अपनी आपको अपनी आवाज उठानी है, नहीं उठानी है, ये सारे नीट के बच्चे हैं जो संघर्ष कर रहे हैं, खड़े हो जाइए, क्या बोलना चाहते हैं आप?
मैम एक बात बताइए, एक ऐसा एग्जाम, एक ऐसा एग्जाम जिसकी हर साल कट ऑफ 610 जा रही है, 620, मैं कह रहा हूँ वो बढ़ के 630 चली जाती है मैम।
इधर आ जाएँ। हाँ बोले। हम्म।
648 नंबर है मेरे, मेरा रैंक 31,500 है, मुझे मेडिकल कॉलेज नहीं मिलेगा। मैं, मैं सपने देख रहा था कि मैं हरियाणा के टॉप कॉलेज में जाऊँगा या फिर मैं किसी एम्स में जाऊँगा। मैं कहाँ जाऊँ मैम, मैं, मैं कहाँ जाऊँ?
हम्म।
मेरे को 4 साल हो गए ड्रॉप करते हुए, मैं आत्महत्या कर लूँ?
नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, ये बात बिल्कुल दिमाग में नहीं लानी है।
बिल्कुल भी ये बात दिमाग में नहीं लानी है।
मुझे चार साल हो चुके हैं ड्रॉप करते हुए, मैं एक और ड्रॉप कर लूं, मैं कहां तक, कहां, मैं कहां तक मेंटल प्रेशर शुरू, मैं चार साल से मैंने अपनी लाइफ नहीं जी, मैं चार सालों से कुछ नहीं कर रहा हूं, कुछ भी नहीं कर रहा हूं, मैं पढ़े जा रहा हूं पागलों की तरह, and now I am getting six forty eight marks and कुछ नहीं मिल रहा मुझे।
हाँ। नहीं, आपकी आवाज हम हैं, aaj tak आपकी आवाज है और इस तरह का बिल्कुल दिमाग में इस तरह की कोई बात नहीं लानी है। बताइए क्या चाहते हैं, तत्काल सरकार ऐसा क्या करे कि आप लोगों को भरोसा हो कि हाँ आप लोग जो चाहते हैं वो हो रहा है?
मैम पहले तो हम लोग ये देख रहे हैं कि अकाउंटेबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है, हम लोग को जो आंसर चाहिए वो नहीं दिए जा रहे हैं।
हम्म।
और सेकंड सर बोल रहे थे कि मैं लॉयर की हैसियत से आया हूँ, तो एक क्वेश्चन है छोटा सा।
हम्म, हम्म।
NTA के जो लॉयर थे, जो उन्होंने आर्ग्यूमेंट दिया वो सेटिस्फैक्ट्री है? 1563 स्टूडेंट्स, जब डायरेक्टर सर आ रहे हैं सुबोध कुमार सिंह सर, वो तो कह रहे हैं ऐसा कुछ नहीं हुआ, और NTA आकर बोल रहे हैं नहीं हम कर देंगे। सर हमें पता है चीटिंग हुई है, बस प्रूव करने की बात है, अकाउंटेबिलिटी क्यों नहीं है? सेकंड सर, गवर्नमेंट से, रूलिंग पार्टी से भी थोड़े से जुड़े हुए हैं, तो मैं ये कहना चाहता हूँ, अब सबको स्टूडेंट की चिंता है। 21 से ये बात उठाई जा रही है कि दो अटेम्प्ट होने चाहिए नीट में। मेरे पास 24, मैं पूरे साल पढ़ता हूँ, एक दिन अगर मुझे एंजाइटी हो रही है, मुझे दिक्कत हो रही है, मेरे पास सिर्फ 3 घंटे 20 मिनट अपने आप को प्रूव करने के लिए, दूसरा मौका नहीं। या तो मैं डॉक्टर बनूंगा या मैं 1 करोड़ रुपए देके डॉक्टर बनूंगा। यहाँ ये बीच में हम लोग का गैप बहुत बड़ा है सर, तो इसके लिए गवर्नमेंट अब, अब तो सब बोल रहे हैं, पहले क्यों नहीं बोला? सेकंड एक बात और, सर ने बोला भेड़ बकरी। मैम जिस कोचिंग से मैं आता हूँ, मुझे कोई ऐड नहीं करना, मुझे नर्चर किया गया है, मेरी दिक्कतों से बात करी गई है, हम लोग को बिल्ड किया गया है मेहनत करने के लिए। तो भेड़ बकरी स्लॉटर होते होंगे, हम लोग नर्चर हुए हैं। तो मैं तो अपने
ठीक है अमिताभ जी, बच्चे डॉक्टर बने और बैठ के या फिर यहाँ पर वकालत सीखते रहें कि कैसे उनको न्याय मिलेगा, और समय कितना खराब जा रहा है इनका, इस बात का अंदाजा जरा भी है क्या सरकार को?
आपका नाम क्या बताया? हर्ष। और आपका? हर्ष और अनुभव, मैं आप दोनों की बात का जवाब देता हूं क्योंकि आपने सीधे मेरे से प्रश्न किया। मैंने नहीं कहा कि आप जाओ, मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट के पास स्वयं ये मसला है और वो इस बात को चर्चा कर रही है, इस पे उसने एक निर्णय लिया है। एक मिनट, काउंटर क्वेश्चन नहीं, एक बार मैं अपनी बात कह दूं। अब सुप्रीम कोर्ट ने एक रीजन जजमेंट दिया, उसके बाद उसमें थोड़ा धैर्य कि आप यदि बच्चे हैं और आपको अपना जीवन आगे चलाना है तो आपके माँ बाप भी कहेंगे, सिखाएंगे, आपके शिक्षक भी सिखाएंगे कि मेहनत के साथ धैर्य बहुत जरूरी है। यदि आप अधीर हो जाइएगा तो आप समाज के लिए एक लायबिलिटी बनेंगे। अधैर्य मत करिए। मेरा मानना है patience, have faith in judiciary at least. चलिए आप पॉलिटिसाइज करते हैं, अभी मैं देख रहा था बिहार की एक फुटेज या वो इनकी रिपोर्ट में, उसमें एक व्यक्ति, उसकी उम्र निश्चित रूप से छात्र की नहीं है, लेकिन वो नेतागिरी करके वहां चमका रहा है, मैं देश भर में आंदोलन हम करेंगे। देखिए ये सारी चीजें आपको समझनी पड़ेंगी बेटे कि यहाँ पर आप लोगों के संवेदनाओं से खेलने की कोशिश है। मैं यहाँ पर विषयांतर हो सकता है, लेकिन अग्निवीर विषय में भी ऐसे ही आगजनी करवाई गई थी बच्चों को इन्वॉल्व करके। मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि आप सब बच्चे बहुत देश के उज्जवल भविष्य हैं और न्यायपालिका भी हमारे देश का सबसे बड़ा अच्छा संस्थान है जो जिस पे मोटे तौर पर सबों को विश्वास है। तो इसीलिए जिसने सरकार के बहुत से निर्णयों को बदला है, तो इसीलिए आपको लोगों को भरोसा होना चाहिए अनुभव जी, आपको भी कि अभी सुप्रीम कोर्ट आठ, तो वही मैं चित्रा जी कहना चाहता हूं,
सर, न्यायपालिका पर तो भरोसा है, लेकिन आप ये कह रहे हैं कि कुछ लोग इनका फायदा उठाना चाहते हैं। अब ये जाकर टायर जलाएं, ये जाकर वहां पर हंगामा करें, ये बच्चे पिछले चार पांच सालों से पढ़ रहे थे, कौन करेगा?
हाँ, यही तो, यही, ये, ये आग लगाने की कोशिश है। कहाँ हंगामा करेंगे, कहाँ हंगामा करेंगे? नहीं नहीं, एक मिनट, एक मिनट चित्रा जी, चित्रा जी, मैं
कोई तो लड़ेगा ना इनकी लड़ाई। मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत नहीं हूं सर, कोई तो लड़ेगा ना इनकी लड़ाई, हम लड़ेंगे इनकी लड़ाई, हम लड़ेंगे इनकी लड़ाई सर, हम लड़ेंगे इनकी लड़ाई।
आप ना सहमत हो, लेकिन फैक्ट यही है, फैक्ट यही है कि यदि आप, आप एग्रीवेट करेंगी तो, तो आग जल लगेगी दुनिया में, देश में आग लगेगी।
कोई अधीर नहीं हुए जा रहा है, उनके भविष्य का ये सवाल है अमिताभ जी, भविष्य का ये सवाल है और उनके भविष्य से खिलवाड़ करने का किसी को अधिकार नहीं है।
आप एग्रीवेट करने के बजाय कहिए कि न्यायपालिका के पास सब जुडिस है मामला, मामला सब जुडिस है चित्रा जी, तो इसीलिए तो आप क्या करेंगी, सड़कों पे आग लगाएंगी?
हाँ, तो इसीलिए बोल रही हूँ ना, लेकिन कोई तो लड़ाई लड़ेगा ना सर, कोई लड़ाई, कोई सड़कों पर आग लगाने नहीं जा रहा है, लेकिन जो सड़क पर उतर, सर सड़क पर उतरकर जो प्रदर्शन करेगा, आप उसको कहेंगे कि वो फायदा लेने की कोशिश कर रहा है, सर ये गलत बात है।
यही है वो आपका जो रिपोर्ट में, आपके रिपोर्ट में जो व्यक्ति बोल रहा है, जो, जो कम से कम भी 35-40 साल का आदमी है, क्या, क्या बात करती हैं?
ये अब पैंतीस चालीस साल का वो बुजुर्ग हैं, आए हुए हैं यहाँ पर, वो पिता है ना, एक बार उनकी बात सुन लेते हैं, ये भी कुछ बोलना चाह रहे हैं, हाँ मैं सुन लेती हूँ।
नहीं, वो तो पिताजी हैं, वो पिताजी हैं, ये इन्होंने अपना परिचय दिया पिता के नाते।
ये मिलकर भी आए हैं Dharmendra Pradhan जी से बोलिए।
मैं कल धर्मेंद्र सर से मिलके भी आया हूँ।
हाँ
जी,
आपने कहा है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि लिखा होता मेट्रो पे कुछ गलत मिले तो सूचना दो। यदि मेट्रो पे कुछ गलत मिले सूचना देते क्या बम हो सकती है? आप चालीस हजार बम्बर बना के तैयार कर रहे हैं, एम्स में उनको पहुंचा रहे हैं जो किडनियां बेचेंगे।
हम्म,
एम्स में उनको पहुंचाया जा रहा है जो किडनियां बेचेंगे। आप आस्तीनों में सांप पलवा रहे हैं इस परीक्षा में धांधली के माध्यम से।
किडनी बेचेंगे, क्या, क्या बात कर रही हैं?
मैं आपसे
नहीं, वो धांधली की बात कर रहे हैं। जब पैसा देकर डॉक्टर बनाया जाएगा तो फिर क्या होगा? उनके उनके भावनाओं को समझिए, वो ये बातें कहना चाह रहे हैं।
नहीं चित्रा जी, जो जो वो कहना चाह रहे हैं, मैं
नहीं, मैं, मैं
वो
थोड़ा ऐड करना चाहूंगा,
आपको एक चीज, मैं चित्र, नहीं नहीं, एक
कह रहे हैं कि पैसा देकर डॉक्टर बनाया जा रहा है, वो इस
मैं ऐड करना चाहूंगा
चीज बताइए ना,
पर सवाल।
मैम जो जो वो कहना चाह रहे हैं।
पैस, पैसा देके
आराम से, आराम से अपनी बातें भड़का
समझिए, मैं कोई भड़काने वाला नहीं हूं, मैं बच्चे के सपेट में हूं और जब तक मेरा बच्चा है मुझे भरोसा है। और मुझे पहले आपसे कष्ट है, आपने जिस बंदे ने कहा है भेड़ बकरियां, आपको उसे तो इमीडिएटली सोच निकाल देना चाहिए था कायदे की बात। आपसे कष्ट है, लेकिन मैं आपको रोक नहीं सकता हूँ बिल्कुल नहीं।
क्या आप भी बात करते हैं?
भेड़ बकरी कहना, भेड़ बकरी कोई मतलब नहीं, मैं अगर कह दूं आपको मुहावरा नहीं होता है, ये मुहावरा नहीं होता है।
अरे वो भद्र व्यक्ति हैं, ये मुहावरा है, मैं उनका, मैं उनका पक्ष नहीं ले रहा हूं, आप समझदार व्यक्ति हैं, ये आप थोड़ा सा पढ़े लिखे हैं, मैं उनका पक्ष नहीं ले रहा हूं, ये एक मुहावरा है।
मैं मुहावरा कहता हूं कि यदि अब नहीं, अभी मैं बिना पढ़ा लिखा हूं, मैं बिना पढ़ा लिखा व्यक्ति हूं, तो समझ आप, आप समझिए, मेरी बात समझिए,
तो, तो समझिए कि भेड़ बकरियां कहना मतलब भेड़ बकरी नहीं, ये एक मुहावरा है।
बार बोलते हुए गलतियां हो जाती हैं, कई बार बोल
एडवोकेट साहब एक मिनट, एक मिनट, एक
मे, मे, मेरी बात समझिए, मेरी बात नहीं समझ रही है।
नहीं नहीं, आप उनको शो से निकलवा रहे हैं, नहीं
नहीं नहीं, मैं, मेरी बात समझिएगा, नहीं समझिएगा,
नहीं, आराम से, यहाँ पर राजनीति नहीं होनी चाहिए।
आप अराजकता मत कराइए।
देखिए, हम स्टूडेंट की बात करने आए हैं, स्टूडेंट की बात करेंगे, पॉलिटिक्स नहीं।
नहीं, आप किसी एक व्यक्ति को, एक सभ्य व्यक्ति को आप, आप बिना वजह कॉर्नर कर रही हैं।
देखिए, पॉलिटिक्स नहीं, केवल केवल स्टूडेंट की बात हो गई।
मेरी बात सुनिए, बात सुनिए कि अभी दो एक डीपीएस में बम की खबर आई थी, इमीडिएटली वो स्क्वाड पहुंचे वहां पे।
हाँ हाँ,
तो स्क्वाड न जाए, वो कहते सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आएगा तब जाएँगे, तब तक तो क्या हो जाएगा। ये जो लोग सुसाइड कर रहे हैं बच्चे बाहर में तो मर ही जाते हैं। रिजल्ट के बाद में बच्चों ने सुसाइड किया है।
हमें ऐसी बातें तो नहीं कहनी चाहिए ना, हमें ऐसी बातें नहीं कहनी चाहिए।
देख लीजिए, ये ये गैर जिम्मेदाराना बात कर रही है।
मैं नहीं सहमत हूं, मैं नहीं सहमत हूं।
हाँ, यही गैर जिम्मेदाराना बात है।
देखिए मैं बताऊं, हर एक माता पिता की ये जिम्मेदारी है। सर आप बैठिए एक सेकेंड। हर एक माता पिता की ये जिम्मेदारी है वो अपने बच्चों को समझाएं। जिंदगी में कई बार उतार चढ़ाव आता है और बेवजह कई बार हम विपरीत परिस्थितियों का अपनी गलती नहीं होने के बावजूद शिकार हो जाते हैं। ऐसे में हमें धैर्य नहीं खोना है, अपने लक्ष्य पर अडिग रहना है। हमारे देश के सामने कई ऐसे बड़े बड़े उदाहरण हैं जिनमें डॉक्टर कलाम से लेकर अटल बिहारी वाजपेयी, तमाम लोगों की जिंदगी में कितने उतार चढ़ाव आए, लेकिन वो अपने लक्ष्य से नहीं भटके। हमें बिल्कुल अधीर नहीं होना है और कोई भी यहाँ पर सुसाइड जैसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करेगा। हम यहाँ पर खड़े हैं अपने बच्चों की लड़ाई लड़ने के लिए, आज तक यहाँ पर खड़ा हुआ है। अब हम बिना किसी पॉलिटिक्स के आ जाते हैं स्टूडेंट की बातों पर। आप अपनी बात कहना, हाँ बोलिए, खड़े हो जाइए।
मैम जैसे कि अभी लास्ट टाइम सुप्रीम कोर्ट ने 1563 स्टूडेंट्स के लिए बोला था कि उनको ग्रेस मार्किंग है तो उनकी ग्रेस मार्किंग हटा दी गई।
ठीक है।
एक ये मुद्दा था सारे बच्चों का, लेकिन एक ये मुद्दा है जो कि थोड़ा दब रहा है कि जिन बच्चों के स्कोर आए 580 टू 650, तो लास्ट ईयर 600 के स्कोर पे 30,000 रैंक थी, लेकिन इस ईयर वो 80,000 हो गई।
हम्म हम्म
तो इसका सिर्फ और रीजन ग्रेस मार्किंग तो नहीं है।
बिल्कुल।
मैम मेरे पास कुछ प्रूफ भी हैं, जैसे कि एक स्टूडेंट के थे 188 मार्क्स, तो उसकी रैंक थी 10 लाख, और एक स्टूडेंट की है 250 जिसकी रैंक है 15 लाख।
हम्म
तो मतलब जिसकी रैंक, मतलब जिसके मार्क्स ज्यादा हैं उसकी रैंक कम कर दी।
हम्म कहाँ है वो प्रूफ लेकर आए हैं आप?
तो यस मैम, मेरे पास।
हाँ दिखाइए क्या है इसमें। जब तक निकालिए पीछे से आप अपनी बात कहना चाह रही थी, आप लोगों में से कोई था? आप इधर, आप जब तक निकालो फिर मैं इन लोगों से बात कर लेती हूँ। बताइए, खड़े हो जाइए,
सर आपने जैसे बोला कि हैव पेशेंस, मैं पेशेंस रखूँगी। आप काउंसलिंग पे स्टे लगवा दीजिए। I don't have any confusion. आप काउंसलिंग पे स्टे लगवा दीजिए। I will have patience. I have trust in the Supreme Court.
मैं बता रहा हूँ, जवाब देता हूँ, जवाब देता हूँ।
जवाब दीजिए।
बेटा आपका नाम क्या है?
Sir Kashish Gupta.
कशिश जी, देखिए काउंसलिंग कोई
कशिश, आपके कितने नंबर हैं? एक बार इनका नंबर जाने।
मैम मेरे 670 मार्क्स हैं और मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा काउंसलिंग से।
हाँ, सिक्स सेवन जीरो।
यस, 670 मुझे कॉलेज मिल जाएगा।
बिल्कुल
And I will have to go for it.
exactly, and I my good wishes, my good good wishes are there.
And I don't want to go for it.
आपको मिलना भी चाहिए, आप यदि बहुत प्रखर बच्ची लग रही हैं।
Sir जो
मैं अब आप जवाब देता हूँ आपकी बात, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं जवाब दे देता हूँ।
हाँ, ए, एक वो जवाब दे दे फिर आप जवाब दीजिएगा।
देखो देखो आप कशिश, ये यदि काउंसलिंग भी हो जाती है तो ये कोई बहुत बड़ा विषय नहीं।
ठीक है, बोले।
सुप्रीम कोर्ट जो है वो यदि उसको लगता है आठ तारीख को कि ये गड़बड़ी हुई है तो वो अपने लेवल पे उस चीजों को उसी ने तय किया ना, छह तारीख की काउंसलिंग नहीं रुकेगी। तो मेरा ये मानना है कि मैं छह और आठ के बीच की बात है, यदि सुप्रीम कोर्ट ने तय किया है काउंसलिंग मत रोको और आठ तारीख को सुनवाई करेगा और उसके पास यदि एविडेंसेज हैं तो मैं सुप्रीम कोर्ट को जानने के कारण आपको भरोसा दिलाता हूं कि Supreme Court will take cognizance with to your all apprehensions. और मैं आपको दावे के साथ कहता हूं, यदि एविडेंस मिला, क्योंकि ये लोकल है लीक या पूरे पैन इंडिया लीक है, ये एक बहुत बड़ा विषय है। मान लिया कुछ सेंटर्स में लीक है, लीक है या नहीं है, या पैन इंडिया है, इसके ऊपर में सुप्रीम कोर्ट तय करेगा। उसके बाद उसके ऊपर में मैंने तो सिर्फ दो दिन के आपके धैर्य की बात कर रहा हूं, थोड़ा सा धैर्य रखो बेटा, आप लोगों को न्याय मिलेगा, इतना मैं सुप्रीम कोर्ट के बिहाफ से आप लोगों को धैर्य दिलाना चाहता हूं।
ठीक है, कुछ और लोगों के सवाल है, जल्दी जल्दी ले लेते हैं, बताइए।
सर सुप्रीम, आप कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट हम धैर्य रख लें, तो सुप्रीम कोर्ट भी तो धैर्य रख सकता है, दो दिन बाद कर दीजिए, फैसला आपको करना था तो आप एक
देश की सर्वोच्च अदालत है वो।
नहीं तो मैम ये हो सकता है ना कि हम लोग धैर्य रख रहे हैं, कोई बात नहीं, हम छह छह को आप काउंसलिंग शुरू कर रहे हो, आठ को फैसला आ रहा है, तो फैसले के बाद ही काउंसलिंग शुरू कर देते, उसमें कोई जा थोड़ी रहा है।
<laughs> तो आप आप आपको मैं इतना बता दूं, जैसे मैंने अभी बताया, आप ध्यान से सुनिए ना, मैं कह रहा हूं काउंसलिंग इतना बड़ा विषय नहीं है, ये आठ तारीख के बाद भी इसको रोका जा सकता है, पूरी तरीके से बदला जा सकता है, पूरा एडमिशन प्रोसेस खत्म किया जा सकता है। थोड़ा सा आप उसकी पावर को तो समझिए सुप्रीम कोर्ट के, काउंसलिंग कोई बड़ी चीज नहीं है, मैं इतना ही करना चाहता हूं। इसलिए सुप्रीम कोर्ट का निर्णय का मैं अंदाजा कर रहा हूं ये होगा कि ये कोई अभी सिस्टम में हिंड्रेंस नहीं क्रिएट करना चाह रहा है, और आठ तारीख को उसके बाद शांत मन से जब कोर्ट फुल बेंच शुरू होगा, अभी तो वेकेशन बेंच चल रहा है, तो जैसे ही फुल शुरू होगा आठ तारीख को दूध का दूध पानी का पानी।
ठीक है, विवेक जी को जोड़ना चाह रहे हैं, उसके बाद मैं अगला सवाल लेती हूँ जल्दी से।
चित्रा जी, मैं ये कहना चाह रहा हूं, ये बार बार कह रहे हैं कि छात्रों को धैर्य रखने के लिए, मेरा सवाल ये है कि बच्चों को इतनी मेहनत करके परीक्षा देने के बाद हर बार इतनी बड़ी परीक्षाएं क्यों देनी पड़ती है? सिस्टम पे बहुत बड़ा सवाल ये है कि आप पिछले सात सालों में उठा के देखिए कौन सा ऐसा साल है जिस साल सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट में केसेस नहीं गए हैं। सरकार को इस बात पे चेतना चाहिए कि जरूर सिस्टम में कोई स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है। आपने जो एजेंसी बनाई है NTA के डेडिकेटेड, उस पर विश्वसनीयता आज तक कायम नहीं हो पाई है।
हम्म
आप इनिशिएटिव लेके स्ट्रक्चरल चेंज कीजिए। आप बच्चों से बार बार क्यों कह रहे हैं पेशेंस रखिए, पेशेंस रखिए? बच्चा एग्जाम दे, तैयारी करे, उसके बाद जब रिजल्ट सही नहीं है, रिजल्ट डाउटफुल हो, फिर उसके लिए वो कोर्ट पे लड़ाई लड़े।
हाँ
बच्चे, बच्चे आप कह रहे हैं कि बच्चों को भड़काया जा रहा है, आपको लगता है कि जो बच्चे सड़क पे उतर के प्रदर्शन कर रहे हैं वो खराब है, जो बच्चे घर में रह के घुट घुट के मर रहे हैं वो कितना खराब है। ये बच्चे आज यहाँ पे आए हैं, आप सोचिए वो भी वायलेंस है।
ठाकुर जी, मैं मैं आपको कुछ कहना चाहता हूँ। चित्रा जी, चित्रा जी,
गांधी जी, हम गांधी जी के देश में वो बड़ा वायलेंस है कि बच्चे चुपचाप, किससे कहे बच्चे?
ठीक है, हाँ।
अगर कोचिंग इंस्टीट्यूशंस के टीचर आगे आ रहे हैं मुझ जैसे टीचर्स बच्चों के दर्द लेके, तो आप कह रहे हैं कि ये भड़का रहे हैं लोगों को।
हाँ अमिताभ जी जल्दी से, फिर मैं आ रही हूँ आप लोगों के पास आ रही हूँ
हम चुप हो जाएं, हम चुप हो जाएं, हम सारी
ठाकुर ठाकुर ठाकुर
जल्दी से, दो लाइन में।
चीजों को चलने दें।
हाँ फिर आ रही हूँ आपके पास।
जी को यदि शौक है कि पॉलिटिसाइज कर दे इशू को तो बेशक ये करें। मेरा पॉइंट ये सिर्फ इतना है कि इनको यदि धैर्य के का, का निगेटिविटी वाला पार्ट ही अच्छा लग रहा है, इनको लग रहा है धैर्य से अपने बच्चों को सिखाना यदि गलत है तो फिर ये यही कोचिंग चलाते होंगे, इनके उनको तो बार बार, बार सलामी है।
मुझे पता है कि जो भी सवाल उठाएगा आप उसी पे सवाल उठाइएगा,
एक मिनट ठाकुर जी, मैंने आपको नहीं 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 आप थोड़ा शिष्टाचार,
आराम से सर, थोड़े बच्चों की
जो सवाल उठाएगा आप उसी पे
ठाकुर जी आप
संवेदनशीलता
सवाल उठाने लगते
शिष्टाचार,
का ध्यान
हैं।
ये
रखते हुए
आप मुद्दे से,
शिष्टाचार नहीं चलेगा।
इस वक्त वो किस
मुद्दे से
मैंने आपको मैंने आपको चुप, मैंने आपको काटा नहीं, आप बीच में क्यों काट रहे हैं?
मानसिकता से गुजर रहे हैं, प्लीज आराम से सर, आराम से, आराम से। आ रही हूँ सर, आ रही हूँ।
आप अपना टर्म मांगिएगा चित्रा जी से।
हाँ ठीक है, जल्दी से दो लाइन में अपनी बात पूरी करें।
मैं इतना कर रहा हूं कि देखिए इस विषय पे मैंने जो कहा वो उसी पे कायम हूं, और यदि ये NTA में भी बदलाव चाहिए तो उसका भी एक पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में, यदि आपको सरकार के सरकार पे भरोसा नहीं है, सुप्रीम कोर्ट में एक करिए कि सुप्रीम कोर्ट इसको भी रिवैम्प कर दे, रिवैम्प कर दे।
हम्म ठीक है, एन के शर्मा जी जल्दी से, हाँ फिर मैं बा, बाकी बच्चों की भी बात लेनी है जल्दी जल्दी।
उसने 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 इंडियन मेडिकल एसोसिएशन सॉरी एनएमसी को चेंज किया था, उस
मैं
ठीक है, हाँ हाँ
सुप्रीम कोर्ट ने चेंज किया था ना एनएमसी में, एनएमसी को बदलाव किया था, तो वैसे ही सुप्रीम कोर्ट बदलाव कर सकता है।
सर, ये सरकार की जिम्मेदारी है ना, सुप्रीम यकीनन आखिरी भरोसा उन्हीं पर है, लेकिन सरकार की जो ज़िम्मेदारी और जवाबदेही है हम उससे इतर नहीं जा सकते ना।
अरे तो मान लिया सरकार, नहीं नहीं, एक चीज तो सरकार अपने, देखिए कोई, मैं चित्रा जी, कोई को, नहीं, यदि आपको चित्रा सरकार पे भरोसा नहीं है, यदि आपको सरकार पर भरोसा नहीं तो किस पे भरोसा होगा? सुप्रीम कोर्ट पे होगा।
सर आपकी बात बिल्कुल सही है,
आप सुप्रीम कोर्ट पे पिटीशन फ़ाइल करिए।
सरकार पे भरोसा है तभी तो मिलने गए हैं, शिक्षा मंत्री से मिलने गए।
लेकिन सरकार पर भरोसा तभी तो वो मुलाकात करके आए हैं ना, वो मुलाकात करके आए हैं।
नहीं, ये पॉलिटिसाइजेशन है, ये राजनीतिकरण है
इनके शर्मा जी जल्दी से अपनी बात,
मैडम मैं यहाँ पर
सिर्फ।
आराम से, कोई पॉलिटिक्स की बात नहीं होगी, स्टूडेंट से जुड़ा हुआ मुद्दा है, बेहद
ये जो ये जो
मैं इसीलिए तो कर रहा हूं।
दो तीन दो तीन दो तीन बच्चों ने जो बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा उठाया है उसको हमें नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए।
संवेदनशील है, गंभीर भी है, एक एक करके जवाब मैं आ रही हूँ, जल्दी से अपनी बात। हाँ
670 स्कोर करने वाली ये कशिश बच्ची यहाँ पर बैठी है, इसको पता है कि हो सकता है कि 670 स्कोर करने के बाद में शायद वो कॉलेज ना मिल रहा हो, जो जो कि 670 मैडम सात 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 सौ से ऊपर मेरे ख्याल से 2300 बच्चे हैं।
बिल्कुल, आठ बच्चे मेरे पास हैं जिनके नंबर 600 से ज्यादा हैं। बिल्कुल
अगर हर सीट पर लॉटरी लगनी शुरू हो जाएगी तो लॉटरी एक अच्छा तरीका नहीं होगा कि किसको कौन से कॉलेज में जाना है।
हम्म ठीक है,
फॉर एग्जांपल 670 पे मुझे लगता है हजार बच्चा भी हो सकता है, तो 670 स्कोर करने के बाद भी अपनी चॉइस का कॉलेज ना मिले, 720 स्कोर करने वाला बच्चा एम्स ना जा पाए।
ठीक है, हाँ जितिन चावला जी, वक्त थोड़ा सा कम है, जल्दी जल्दी हम टिप्पणी ले लेते हैं।
तो तो डेफिनेटली मतलब there has been something, some flaw in the process, वो हम लोग सब एग्री करते हैं।
जितिन जी। हम्म बिल्कुल।
Court is looking after it, तो वो एक तरह से सब जुडाइज हुआ। We have all right to ask questions. बच्चों को बच्चों को जैसे अभी जो है, I think there can be a collective action जो बच्चे कर भी रहे हैं, जाके आगे जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, हम्म
uh, और ये भी, लेकिन as a counsellor again I feel कि वर्ड्स लाइक सुसाइड और घुट घुट के पढ़ रहे हैं, भाई भाई पढ़ाई करते ही हर बच्चा पढ़ता है। I am a school topper, तो मैंने भी पढ़ाई करी है, but I enjoyed that entire thing. तो I think there has to be a sense of enjoyment in studies also which people can have.
बिल्कुल
आज की डेट में जबकि हम क्वेश्चन कर रहे हैं तो सुप्रीम कोर्ट पर डेफिनेटली सबका विश्वास है। अभी हमने जब शुरू में ही पूछा, we should wait for the result and then carry on with the process.
ठीक है, जल्दी से।
मैम मैं इसमें ये चीज़ बोलना चाहूँगा कि आ, कहीं पे संवाद की जो कमी है, शर्मा सर एक बार बोले कि एनटीए शायद बात बात नहीं कर रहा, ऐसा लगता है कि जो भी जवाब दो एक एफएक्यू जारी कर देते हैं कि इसे पढ़ लो।
हम्म
मेरे हिसाब से होना ये चाहिए उन, वो जो एग्जैक्ट प्रोसेस फॉलो करते हैं, एक अच्छा सा पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दें कि इस प्रोसेस के थ्रू हम रिजल्ट चेक करते हैं, ऐसे हम पब्लिश करते हैं, ये एजेंसीज ऑडिट करती हैं और हमें लगता है कि यहाँ यहाँ पे गड़बड़ हो सकती है, इन चीज़ों को हम फिक्स करें।
बिल्कुल।
They don't talk to people, जैसे वो वयस्क लोग हैं ऐसे बात करते हैं कि हम जो बोलेंगे वो सुन लेंगे। मेरे हिसाब से ये एक बहुत अच्छा मौका है, एनटीए से बहुत सारे लोगों को बहुत टाइम से कंप्लेन रही है, इन वाली चीज़ों को फिक्स करने का बहुत अच्छा मौका है। और मैं एक चीज़ फाइनली ये जरूर बोलना चाहूँगा, no exam is worth dying for. कोई भी एग्जाम डू और डाई एग्जाम नहीं है। मैं सारे बच्चे जो यहाँ पे हैं, हम अपने चैनल पे भी जो भी कम्युनिकेशन होता है बच्चों से बोलते हैं, शायद गलत हुआ है, इसका मतलब ये नहीं है कि सत्रह साल की उम्र में आपके साथ जो गलत हुआ है that will decide कि आप अगले पचास साल क्या करेंगे। प्लीज काम डाउन कर जाइए। जो इस बच्चे ने आत्महत्या, जिस बच्चे ने सुसाइड वर्ड यूज किया है, एग्जाम वर्थ है ही नहीं। मैंने तो आईआईटी पास करने के बाद क्या क्या अलग अलग चीजें की है, मतलब you don't know ऊपर वाले ने और आपकी डेस्टिनी ने आपके लिए क्या लिखा है।
Don't give too much weight to this this one exam it is it is not so important मैं ये नहीं कह रहा कि आप, आपको जो गलत लग रहा है उसको भूल जाइए, पर मैं कह रहा हूं कि प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है। No exam is a do or die exam.
ठीक है, मुझे लगता है इस बात पे तालियां होनी चाहिए और इस बात को अपने तमाम दोस्तों तक भी आप लोगों को पहुंचाना है। वक्त हमारे पास बहुत कम है, एक एक लाइन में जल्दी से अपनी बात रख दें।
मैं मेरा सवाल शिक्षा मंत्री और NTA से है, वो लोग कह रहे हैं कि पेपर लीक नहीं हुआ है, तो मेरा ये सवाल है कि अगर पटना पुलिस का बयान आता है कि एक रात पहले पेपर लीक हो जाता है, स्टूडेंट के पास पहुंच जाता है, तो कैसे वो पेपर स्टूडेंट के पास एक रात पहले पहुंच जाता है? अगर शिक्षा मंत्री कह रहे हैं कि पेपर लीक ही नहीं हुआ है, वो किस आधार पर कह रहे हैं?
ठीक है, हाँ
अगर एयर कंडीशन में बैठ के उन लोग को ये ग्राउंड रिपोर्ट का पता नहीं चल पाता है और पटना पुलिस का बयान आ रहा है कि एक रात पहले पेपर लीक हो जाता है।
हाँ,
और मेरा दूसरा सवाल ये है कि सी यही एजेंसियां सीयूईटी एग्जाम भी कंडक्ट कराती है, वो उनका रिजल्ट आना भी बाकी है, तभी बच्चे लोग को ये भी मन में डाउट है कि सी क्या सीयूईटी रिजल्ट कितना सुरक्षित होगा और कितना न्याय होगा।
हम्म, बिल्कुल। उम्मीद है कि बच्चों की बातों को सरकार बेहद गंभीरता से सुनेगी। आप लोग बैठ जाए जिनको अपनी बात कहनी है भाई, थोड़ा सा और आगे आ जाएं। आप क्या बोलना चाहती हैं, बोले।
मैम मेरा ये क्वेश्चन है कि जैसे कि आप लोग बोलते हैं कि धैर्य रखें, कितना धैर्य रखें? वो भैया है चार साल से बैठे हुए ड्रॉप आउट कर रहे हैं, अगर आपके बच्चे के साथ होगा आप भी बोलेंगे धैर्य रखें?
बिल्कुल बोलूंगा
नहीं, मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा आठ तारीख तक।
कितना प्रेशर लेंगे वो?
बेटा देखो, आठ तारीख को सुप्रीम कोर्ट फैसला देगा। आप चार, छह और नहीं नहीं, छह और आठ में धैर्य रखने की दो दिन की बात
हम कितना रुके?
बेटे, पर धैर्य रखने के अलावा
है, दो
और तीन सजेशन,
ऑप्शन नहीं है इस टाइम पे।
दिन की बात है। देखिए
सुप्रीम कोर्ट जाना ही क्यों पड़ता है?
प्रेशर नहीं लेना है,
अरे सुप्रीम कोर्ट नहीं जाओगे आ, आ, तो
सरकार इनिशिएटिव क्यों नहीं ले रही है?
प्रेशर नहीं लेना है,
सरकार की इनिशिएटिव तो
NTA को रिवैम्प कीजिए ना।
धैर्य रखना है।
मैम,
आप आप आप
तीन सजेशंस,
चित्रा मैम, 720 में 720 लाने वाला बच्चा, आप सोचिए 720 नंबर का
देख,
सजेशन नंबर वन,
एग्जाम है।
हाँ, बोलो बोलो बोलो।
बेटा आप बोलिए प्लीज।
जैसे सर ने कहा जेई दो लेवल में होना चाहिए, वो होना ही चाहिए। एक इस साल का एग्जाम वापस रिकंडक्ट कराया जाए और दूसरा जो NTA अथॉरिटी है जो मेन ग्रुप में है उन्हें हर दो साल में चेंज किया जाए, क्योंकि जो लोग इतने टाइम से है उन्हें अप्रोच करना आसान है, वो अपनी रेपुटेशन बढ़ाने के लिए सब करते रहते हैं।
सर।
सारी एजेंसी अपनी रेपुटेशन के पीछे पड़ी है और बच्चों पे कोई देखता नहीं है।
पारदर्शिता लाने के लिए बहुत जरूरी हो जाता है कि बच्चे जो बातें कह रहे हैं गंभीरता से सरकार उस पर ध्यान दे। बताइए।
मैम, NTA अपने आप को एक ट्रांसपेरेंट बताती है, लेकिन जब तक हम लोगों ने ये नहीं देखा कि 718 और 719 नंबर दिए गए हैं, उसके बाद उन लोगों ने बताया है कि ग्रेस मार्क दिया गया है। जब उन्होंने रिजल्ट निकाला उसके साथ भी तो वो चीज़ बता सकते थे। और अगर वो लोग ये चीज़ बोलते हैं कि पेपर बहुत ईजी है, इस वजह से कट ऑफ इतनी हाई है, तो वो तो उनकी जिम्मेदारी है कि वो लोग पेपर इस लेवल का सेट करे ताकि जो सिर्फ डिजर्विंग बच्चे हैं वहीं जा पाए। तो पेपर हार्ड या ईजी सेट करना तो उनकी जिम्मेदारी है।
बिल्कुल मैं सहमत हूँ।
चित्रा जी, मैं एक, एक पॉइंट ऐड करना चाहूंगा।
हाँ, जल्दी से एक लाइन में अच्छा, जिसकी बात हो गई है अब अब दूसरों को मौका देते हैं।
पेपर इजी हार्ड पे
हाँ ठीक, ठीक है, हाँ
मैम, इजी पेपर और हार्ड पे आई वॉश किया जा रहा है। आप देश के टॉप इंस्टीट्यूशंस के प्रोफेसर से पेपर सॉल्व करवा लीजिए पिछले तीन साल का पेपर ऑलमोस्ट सेम लेवल का था, ये सभी का कहना है।
हाँ, ये ओएमआर शीट लेट क्यों रिलीज की गई है, इसको लेकर भी तो कई सारे सवाल, एक इनका सवाल जल्दी से ले लेते हैं।
सर एक बात बताइए, जो रीनीट का एग्जाम हो रहा है पंद्रह सौ तिरसठ बच्चों का हो रहा है कुल, वो उन्होंने खुद ही डिसाइड किया कि किस किस सेंटर पे कितने बच्चों का, सर कोई री इवेल्युएशन हुआ है? हमें कैसे पता है कि उन्होंने कैसे पता लगाया है कि किस किस बच्चे का टाइम लॉस हुआ है? हमें कैसे पता है कि वो पंद्रह बच्चे जो हैं सिर्फ उन्हीं का टाइम लॉस हुआ है, पूरे देश में और किसी का टाइम लॉस नहीं हुआ। एक लास्ट टाइम जब क्लैट के लिए ये चीज़ हुई थी तब एक विंडो खोली गई थी, बताया गया था, बच्चों ने कंप्लेन करी थी कि इसी सेंटर पे हमारे हमारे सेंटर पे लॉस हुआ था। अब वो विंडो कहाँ खुली है? बिना वो विंडो खोले इन, इनको तो पता भी नहीं है कि कितने बच्चों को टोटल टाइम, मतलब उस टाइम पे क्या हुआ था कि लॉस हुआ था। बच्चों ने रिपोर्ट करी, उन्होंने चेक किया और उन्होंने उन बच्चों का रीनीट करवाया था। इन्होंने अपने मन से सिर्फ जिन्होंने पिटीशन करी है सिर्फ उनका रीनीट करवा रहे हैं। ये तो सर मतलब राइट टू इक्वालिटी का वॉल्यूशन हुआ ना एक तरीके से।
ठीक है, और भी सवाल ले लेते हैं, आ जाए नीचे आए, जल्दी बोले।
मैम हमारा ये क्वेश्चन है कि पिछले साल का आप अगर डेटा उठा के देखें तो 620 से 720 के मार्क्स के बीच में लगभग 9000 बच्चे थे। इस बार अंठावन हज़ार बच्चे कैसे हो गए? एक अचानक से इतना उछाल कैसे आ जा रहा है डेटा पे? इतना ज़्यादा उछाल कैसे आ रहा है NTA के डेटा पे मैम?
हाँ, ये उछाल को लेकर भी बड़ा सवाल है कि आखिर इतना बड़ा फर्क कैसे आ गया है।
मैं मैम मेरा सवाल ये है कि लास्ट ईयर मेरे भैया नीट का एग्जाम दिए थे तो उनका नंबर आया था मैम सिक्स फिफ्टी थ्री, पाँच हज़ार दो सौ कुछ रैंक थी उनकी। इस बार मेरा एक दोस्त ने एग्जाम दिया, उसका नंबर आया सिक्स सेवेंटी थ्री, उसका रैंक उन्नीस हज़ार कुछ। मैम मैम सिक्स सेवेंटी थ्री के बाद भी उसको ड्रीम कॉलेज नहीं मिल रहा है, क्योंकि मैम कॉलेज मिल तो उसे जाएगा, मैं ड्रीम कॉलेज का हर बैग, वो लास्ट ईयर उसके सिक्स फोर्टी फाइव नंबर आया था, मगर उस समय एडमिशन नहीं लिया तो उसने ड्रीम कॉलेज देख रहा था, पर इस बार भी वो बोल रहा भाई उम्मीद नहीं है कि ड्रीम कॉलेज मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
चित्रा जी एक छोटा सा फैक्ट मैं ऐड करना चाहूँगा।
हाँ, उनके ड्रीम पर ये जो चोट लगी है उसको लेकर सवाल यहाँ पर खड़े किए जा रहे हैं।
मैम एक छोटा सा फैक्ट आपको ऐड करना चाहूँगा, आप सुनेंगे तो हैरत में पड़ जाएँगी।
जल्दी से सर। हाँ। हम्म।
720 के एग्जाम में आप बताइए चित्रा जी, एक बच्चा मैक्सिमम कितने नंबर ला सकता है? 720।
हम्म।
720 लाने पे भी जितने बच्चे यहाँ बैठे हैं इनका ड्रीम कॉलेज सबका क्या है? एम्स दिल्ली। आप एग्री करेंगे मैम? 720 में 720 लाने पे बच्चे को एम्स दिल्ली नहीं मिल रहा है, वो क्या करेगा? क्या 725 नंबर लाएगा?
ये ये बड़ा
730 नंबर लाएगा? आप बताइए बच्चों के साथ कितना बड़ा इनजस्टिस है कि 720 एक पेपर में फुल मार्क्स लाने के बाद, पिछले बार फुल मार्क्स आने वाले दो बच्चे थे मैम, 720 से ज्यादा बच्चा क्या लाएगा?
लेकिन सरकार ये जो भरोसा दे रही है, Dharmendra Pradhan ने खुद भी छात्रों से मुलाकात करके भरोसा दिया है, क्या उस पर यकीन नहीं हो रहा है? और अगर नहीं हो रहा है तो क्यों, क्या वजह है इसके पीछे की?
मैम वजह यह है ना कि NTA हर बार एक झूठ का पुलिंदा लेके सामने कर देता है। बच्चे पूछिए इनसे, क्या पता है सारे बवाल पे उनका क्या क्लैरिफिकेशन आया है कि चूंकि तीन लाख बच्चे ज्यादा इस बार बैठे थे इसलिए मार्क्स में चेंज आ गया। मैम तीन।
ठीक है, जल्दी से, हमारे पास वक्त कम है, जल्दी से एक लाइन में सवाल।
मैम मेरा सवाल ये है कि अगर डॉक्टर से हल्की सी भी गलती हो जाए तो उसकी जॉब छीन ली जाती है, बट NTA से इतनी सारी गलती हुई है फिर भी सरकार चुप क्यों है?
हाँ।
और दूसरा सवाल ये है, जैसे कि सर ने कहा कि बच्चे सिर्फ मेडिकल फील्ड में जाते हैं, NTA ही क्यों नॉन बायोलॉजी वाले स्टूडेंट्स को भी अंदर बुला रहा है? ऐसा क्यों? खुद NTA बुला रहा है और सर कह रहे हैं कि बच्चे सिर्फ एक ही फील्ड में जा रहे हैं।
हम्म। बच्चों के मन में बहुत सारे सवाल हैं और इन तमाम सवालों का जवाब मिलना चाहिए। फिलहाल एक बड़ी खबर आ रही है, बच्चों के करियर से खिलवाड़ नहीं होगा। शिक्षा मंत्री Dharmendra Pradhan की ओर से यह भरोसा दिया जा रहा है। उन्होंने आज तक से बातचीत भी की थी। सारे तथ्य सुप्रीम कोर्ट के संज्ञान में है। कोर्ट जो भी कहेगा उसके आदेश का पूरी तरह से पालन होगा। नीट परीक्षा विवाद के बीच शिक्षा मंत्री का ये बड़ा बयान सामने आया है। सरकार सभी आवश्यक कदम उठाएगी, कोर्ट के आदेश का पूरा पालन किया जाएगा, बच्चों के करियर से कोई खिलवाड़ नहीं होगा। शिक्षा मंत्री की ओर से ये बार बार भरोसा दिया जा रहा है। लेकिन सवाल बड़ा है NTA को लेकर, NTA की लापरवाही को लेकर। उनकी ओर से इतने बड़े एग्जाम को ऑर्गेनाइज किया जाता है, उसके बावजूद धांधली की खबरें अलग अलग हिस्सों से सामने आती हैं, तो सवाल पूछे जाएंगे। सरकार की यह जिम्मेदारी और जवाबदेही है कि वो सुनिश्चित करे कि दोबारा इस तरह की परिस्थिति नहीं बने और जितने भी लाखों बच्चे इस वक्त aaj tak पर देख रहे हैं, उम्मीद उनको सरकार से है कि कम से कम ऐसी पारदर्शी व्यवस्था करे ताकि दोबारा किसी भी स्टूडेंट को अपने एग्जाम के बाद, रिजल्ट सामने आने के बाद इस तरह से चक्कर नहीं लगाने पड़े कोर्ट के। बहुत बहुत धन्यवाद आप तमाम लोगों का, तालियों के साथ। बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया। सभी का भविष्य उज्जवल हो, थोड़ा सा धैर्य आप बनाए रखें और धैर्य का यकीन माने कोई विकल्प नहीं होता है, जिस तरह से कठिन परिश्रम का कोई विकल्प नहीं होता है।